ग्रेली बाजारों में दाल दलनों की उंचे भाव, चने के उत्पादन में गिरावट किया शंका तथा आगामी आम चुनामों को देखते हुए केंदर सरकार ने पिली मटर के आयात की समय सीमा को एक महा के लिए बढ़ाने का निर न लिया है दरसल भारत ने अप्रेल 2024 तक पिले मटर के शुल्क मुक्त आयात की समय सीमा एक महीने के लिए बढ़ा दी है दिसंबर की शुरुआत में केंदर सरकार ने मार्च 2024 तक पिले मटर के शुल्क मुक्त आयात की अनुमती दी थी सरकार ने देश में दालों की कीमतों को कम बनाई रखने के लिए ये कदब उठाया था मिली जानकारी के मुताबिक पीले मटर के आयात पर पहली बार शुल्क नुवंबर 2017 में 50% की दर से लागू किया गया था दरसल भारत मुखे रूप से कनेडा और रूस से पीली मटर का आयात करता है वहीं घरेलू बाजारों में दलनों और खासकर अरहर का भाव काफी उचे सर पर मजबूत बना हुआ है हाला कि म्यानमार से जल्द ही इसकी कुछ खेब भारतिये बंदरगाहों पर पहुँचने की संभावना है लेकिन सरकार दलनों के मामले में कोई भी रिस्क नहीं उठाना चाहती इसलिए 6 दिसंबर 2023 को जब पीली मटर के शुल्क मुक्त आयात की अनुमती दी गई थी में रूस और कनेडा सहित कुछ अन्य देशों से पीली मटर का विशाल मातरा में आयात हो रहा है लेकिन घरेलू बाजारों में धलनों की कीमतों पर मनोविज्यानिक दबाव डालने के लिए सरकार ने मटर आया थे तू बिल ओफ लैंडिंग कीती थी फिलाल एक महीने के लिए बढ़ा दी है ब्यूरो रिपोर्ट मार्केट टाइम्स टीवी